आवर्ती फलन, periodic function. आवर्ती फलन यानी वो फलन जो समय के साथ साथ चेंज हो रहा हो और निश्चित समय अंतराल में उसकी पुनरावृत्ति हो रही हो। जैसे y is equal to A sine omega t, ये सरल आवर्त गति कर रहे किसी कण का विस्थापन समीकरण है। अगर यहाँ y बराबर जीरो, जिसे माध्य स्थिति कहते हैं, माध्य स्थिति, इसमें y बराबर जीरो, t बराबर जीरो, क्योंकि अगर t का मान यहाँ जीरो रख देंगे तो ये बुर जीरो हो जाएगा और साइन जीरो जीरो होता है, जीरो की गुणा a में करेंगे जीरो आ जाएगा। इसका ग्राफ हमने खींचा था, जैसे यहाँ ऐसे समय t लिया जाए, इधर विस्थापन ऊपर प्लस नीचे माइनस, ये जीरो जीरो हो, तो इसका ग्राफ हमने ऐसे खींचा था। देखो ये कैपिटल टी समय है, ये टी बाई टू समय है, ये टी बाई फोर समय है और ये थ्री टी बाई फोर समय है। ये ग्राफ खींचा था। माध्य स्थिति t बराबर जीरो, y बराबर जीरो, और इसके लिए कला जिसे हम फेस कहते हैं, P H A S E, phase, phase भी कह देते हैं, फाई से डिनोट करते हैं ऐसे। इसका मतलब है माध्य स्थिति से विस्थापन और गति की दिशा, इन दोनों को एक साथ व्यक्त करने वाली राशि कला कहलाती है। Y बराबर जीरो, t बराबर जीरो, फाई बराबर जीरो। यहां से ये इधर गया, मान लीजिए t बाई फोर समय में विस्थापन y बराबर प्लस ए हो गया। फिर यहां से वापस ऐसे आया, यहां से यहां तक आने का समय भी t बाई फोर है, तो t बाई फोर यहां, t बाई फोर यहां, तो यहां समय t बाई टू हो गया। तो t बाई टू समय पर फिर विस्थापन जीरो हो गया।
यहाँ से इधर जाता है, ये माइनस ए विस्थापन है, ए एम्पलीट्यूड आयाम अधिकतम विस्थापन, और यहाँ से यहाँ तक का समय भी टी बाई फोर है। फिर यहाँ से ये वापस यहाँ आता है, वापस आने में भी टी बाई फोर समय लेता है, यानी कैपिटल टी समय पर यहाँ आता है। यहाँ से यहाँ तक टी बाई फोर, तो T by four, T by four, T by four, three T by four, और टी बाई फोर मतलब टी। तो ऐसे करके ये सरल लोलक जो कि प्रैक्टिकल किया है, जो कि प्रैक्टिकली आप लोगों ने देखा है और झूला देखा होगा घर में किसी को झूलते हुए, दीवार घड़ी होती है उसमें एक पेंडुलम होता है लटका हुआ रहता है, वो बाएँ दाएँ गति करता रहता है किसी बिंदु के इधर उधर। तो ये जो प्रैक्टिकल जिन्होंने किया है ढंग से, उन्हें और अच्छी तरीके से समझ आ जाएगा। अगर हम यहाँ से चल रहे हैं, इसका मतलब वाई टी बराबर जीरो, वाई बराबर जीरो और कला फाई बराबर जीरो। कला मतलब माध्य स्थिति से विस्थापन और गति की दिशा। विस्थापन जीरो है, गति की दिशा इधर हो गई। जब अगर यहाँ से हम कहें कि यहाँ से हम तो समय गिनना शुरू करते हैं, अगर यहाँ से समय गिनना शुरू करते हैं तो प्रारंभिक कला टी बाई फोर हो जाएगी समय के हिसाब से। और फिर ये देखिए कि ये जो हमने लिया है ये एक समान वृत्तीय गति के आधार पर लिया है। यहाँ से समय गिनना शुरू करते हैं, यहाँ से ये कोण 90 डिग्री होता है, 90 डिग्री मतलब पाई बाई टू। यहाँ अगर आया हुआ है तो टी बाई फोर समय में आएगा, और टी बाई फोर समय का मतलब अब ये कोण हो जाएगा हमारा पाई बाई टू। तो अगर यहाँ से शुरू करते हैं समय गिनना तो प्रारंभिक कला पाई बाई टू हो जाएगी, और अगर यहाँ से समय गिनना शुरू करते हैं तो कला फाई बराबर माइनस पाई बाई टू हो जाएगी। नीचे के कोण माइनस के होते हैं, ऊपर के कोण प्लस के होते हैं। कला बहुत महत्वपूर्ण राशि है, इसको अच्छी तरह से समझ लेना है। तो देखिए ये एक तरह से आवर्ती गति हो रही है और ये आवर्ती फलन है। तो जब ये यहाँ आ जाता है टी समय में, तो देखिए फिर इसका विस्थापन जीरो हो गया और फिर ये इधर जा रहा है, मतलब एक चक्कर ऐसे लगाने के बाद ये समान कला में आ गया, उसी तरह से आ गया। समान कला, समान कला मतलब टी समय के अंतराल फिर समान कला हो गई, और एक चक्कर और लगाकर आ जाए, टू टी समय बीत जाए, तब भी समान कला में होगा।
यानी एक समान कला से अगली समान कला जब आएगी, इसमें टी समय ही लगेगा आवर्तकाल। कहने का मतलब हुआ कि y बराबर a sine omega t है, a sine omega t plus t है, a sine omega t plus two t है, ये सब बराबर होंगे। आप निकाल कर देख सकते हैं। ए साइन ओमेगा अंदर कर, ओमेगा मतलब two pi by capital T into T. Omega के बहुत सारे फॉर्मूले निकाले गए थे एक समान वृत्तीय गति में। कोणीय वेग औसत ये था, इसी को हमने टू पाई एन बटे टी भी लिखा था, टी समय में एन चक्कर, और इसी को हमने एक चक्कर अगर है टू पाई एक चक्कर में समय टी लगता है तो two pi by capital T हो गया। और इसी को हम लिख सकते हैं टू पाई एन भी अगर एक सेकंड में एन चक्कर हो, ये आवर्ती हो जाती है उस समय, फ्रीक्वेंसी जिसे कहते हैं आवर्ती, तो उस समय आवर्ती हो जाती। देखो ये चीजें बेहद महत्वपूर्ण है, इसे आप खूब प्रयास करके अच्छी तरीके से तैयार करें। तो देखो यहाँ A sine two pi by capital T into T plus, अगर टी का मान कैपिटल टी रख दें या इसमें कैपिटल टी जोड़ दें, तो कैपिटल टी जोड़ने का मतलब ये हुआ कि ओमेगा की गुणा करेंगे, मतलब two pi by capital T into T हो जाएगा, टी से टी कटेगा, टू पाई साइन 360 plus theta, sine theta होता है, तो two pi by capital T into T, ये वही आ गया, क्योंकि sine two pi plus theta is equal to sine theta होता है। तो आवर्ती फलन का मतलब हुआ निश्चित समयांतराल के पश्चात उसी तरह से आवर्ती दोहराई जाती रहती है। तो y is a function of t, यहां ये बात तो हो रही है क्योंकि a constant है, अधिकतम विस्थापन आयाम, ओमेगा कोणीय आवर्ती नियत है, t के हिसाब से y बदल रहा है। तो जनरली से कहेंगे कि y t का फलन है, t का कोई मान रखते हैं और y का मान आ जाता है, फल आ जाता है, रिजल्ट हो जाता है। तो इसे कहा जाएगा कि y is a function of t। अब हम कह रहे हैं y is a periodic function of t।
Not only function but periodic function, आवर्ती फलन है, क्योंकि निश्चित समय अंतराल कैपिटल टी के पश्चात y का मान उसी तरह से फिर बदलता रहता है। तो फलन और आवर्ती फलन, इनका अंतर समझ लीजिए। ये समीकरण है, t के हिसाब से y आ रहा है, तो y t का फलन है और y t का आवर्ती फलन भी है, क्योंकि निश्चित समय t के पश्चात इसका मान फिर वही आ जाता है। चाहे t रख दें चाहे टू टी रख दें, फिर इसका मान वही आ जाता है। तो ये छोटी सी और बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है। और इसी के साथ ये भी कि y बराबर मान लीजिए a sine omega t plus b cos omega t, ऐसे दिया हुआ हो तो ये भी periodic function है, चाहे साइन का हो कोस का हो। साइन और कोस में क्या अंतर होता है? जैसे साइन का लिए ये समीकरण है, और अगर हम कोस की का ग्राफ बनाना चाहें समय t के हिसाब से और y खींचना चाहें, मतलब y is equal to a cos omega t अगर ये हो, t बराबर अगर जीरो रख देंगे, ये जीरो हो जाएगा, cos zero one होता है तो प्लस ए आ गया, यानी यहां जीरो जीरो, तो ये ग्राफ यहां से शुरू होगा, प्लस ए नीचे माइनस ए। इसमें क्या था, साइन कर्व में t बराबर जीरो था तो y का मान जीरो था, इसलिए ग्राफ यहां से शुरू हो गया, और समय t by four हुआ तो y का मान प्लस ये आ गया। लेकिन यहां कोस का फलन है, कोस का मतलब हुआ कि t बराबर जीरो है तो y का मान प्लस ए है, मतलब यहां से शुरू हुआ और आगे उसी तरह से बदलेगा। ये ग्राफ कोस का ग्राफ हो गया। तो ये भी, ये भी फलन है, periodic फलन है, ये भी periodic function है, बस अंतर इतना है कि ये कोस का फलन है, मतलब t बराबर जीरो पर y का मान प्लस ए है। अगर हम कहें कि y बराबर minus a cos omega t दिया हुआ है, तो इसमें ग्राफ यहां से शुरू हो जाएगा, ये वाला, ये ग्राफ हो जाएगा, क्योंकि t बराबर zero, zero cos zero one होता है, वन की गुणा माइनस ए में करेंगे तो माइनस ए आएगा, तो ये यहां से शुरू होगा। तो यहां से ये वाला ग्राफ है, क्योंकि ये t बराबर जीरो पर प्लस ए है, ऊपर से चला, t बराबर जीरो पर माइनस ए है, यहां से चला, ये बिल्कुल उसी तरह से जाएगा। तो ये सामान्य बातें हैं, बिल्कुल बहुत बहुत अच्छी तरीके से तैयार की जाएं, बहुत अच्छी तरीके से पूरा प्रयास किया जाए अपनी तरफ से।